सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको एम्स दिल्ली हॉस्पिटल में ऑनलाइन अपॉइंटमेंट घर बैठे कैसे लेते हैं वो हम आपको इस video के माध्यम से दिखाएंगे। आप लोग एम्स दिल्ली हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट सिर्फ दो मिनट में ले सकते हैं, वो हम इस video में बताएंगे। तो चलिए video शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आते हैं, गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं। जैसे ही गूगल क्रोम ब्राउज़र को हम लोग ओपन करेंगे और सर्च बार में हम लोग ओ एस आर सर्च करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं O R S patient portal आ गया है। हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग O R S patient portal पे क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस मेरे सामने खुल कर आएगा और इसमें आप देख रहे हैं बुक अपॉइंटमेंट, रजिस्टर लॉगिन सारी चीज़ें दी हुई हैं। और आप देख रहे हैं जो हमारा सबसे ऊपर टॉप में जो हमारी लिंक दिया हुआ है O R S dot G O V dot in, इससे आप लोग डायरेक्ट इस साइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। और ये देखो बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करेंगे। हम लोग नीचे बुक अपॉइंटमेंट पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो मेरे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं स्टेट लिखा हुआ है, एम्स लिखा हुआ है और यहाँ जब एम्स पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर जितने भी हमारे एम्स की ब्रांचेज हैं वो सारी आपको शो होंगी। ये देखिए एम्स पे जैसे क्लिक किया, AIIMS New Delhi, AIIMS Bathinda, AIIMS Patna Bihar, AIIMS Chhattisgarh के जहाँ जहाँ मेरी सारी ब्रांचेज हैं वो सब शो हो रही हैं। तो हम लोगों को एम्स न्यू दिल्ली पे क्लिक करना है क्योंकि हम एम्स न्यू दिल्ली के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। हम लोग ये जो आप लोग देख रहे हैं लाल घेरे में, हम लोग इसी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरे सामने अपॉइंटमेंट, टेली कंसल्टेंट ये सारी चीज़ें आएंगी। तो हम लोग अपॉइंटमेंट पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमें नया अपॉइंटमेंट लेना है तो हम लोग अपॉइंटमेंट बटन पे क्लिक करेंगे। तो हम लोग अपॉइंटमेंट पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं न्यू अपॉइंटमेंट, क्योंकि हम नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, नया अपॉइंटमेंट, तो न्यू अपॉइंटमेंट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हमें जिस डिपार्टमेंट में दिखाना है वो सारे एम्स न्यू दिल्ली के डिपार्टमेंट मेरे सामने खुल के आ जाएंगे। जैसे लिखा है ट्रीटमेंट फॉर ओरल हेल्थ, फिर लिखा C N centre treatment of cardiovascular and neurological disorder, doctor B R institute, Rotary cancer hospital, ये देखिए doctor R P centre treatment for eye care. जैसा कि हम लोगों को doctor R P centre treatment for eye care में हमें दिखाना है तो हम लोग इस डिपार्टमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही डिपार्टमेंट में क्लिक करेंगे तो doctor R P centre eye care वहाँ पर आ गया है, तो हम लोग डॉक्टर आर पी सेंटर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होके आएगा। अब देखिए मेरे सामने यहाँ पर वो डेट खुलकर आ गई हैं जिस डेट में हमें अपना अपॉइंटमेंट लेना है। जो यहाँ पे लिखा अवेलेबल, अवेलेबल का मतलब जो जो हमें स्लॉट बुक होंगे वो ग्रीन कलर से दिखाई देंगे और जो फील्ड हैं पहले से बुकड हैं वो ऑरेंज कलर से दिखाई देंगे। जो छुट्टियाँ हैं वो तुम्हारे वो भी डार्क ऑरेंज में दिखाई देंगे। जो हमें स्लॉट हमारे अवेलेबल हैं वो ग्रीन कलर में शो होंगे, तो हम लोग इसमें एक स्लॉट बुक करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर सत्रह तारीख का स्लॉट बुक करते हैं, तो हम लोग सत्रह पे क्लिक करेंगे। ये देखिए सारी डिटेल आ गई है खुल करके। डिपार्टमेंट मोड कंफर्म अपॉइंटमेंट सत्रह का ले रहे हैं, कंफर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करते हैं तुरंत ही एक नया पेज पर रिडायरेक्ट होगा। यहाँ पर हम लोग अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। जब मोबाइल नंबर एंटर करेंगे उसके बाद में हम लोग ओटीपी के माध्यम से सीधे अपनी बुकिंग करेंगे। यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही ओटीपी पे क्लिक करेंगे मेरे पास एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को हम यहाँ पर एंटर करेंगे। हमने ओटीपी एंटर कर दिया, यहाँ पे लॉगिन करेंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे लिख के आ रहा है you can register six member with one mobile number, मतलब कि आप एक मोबाइल नंबर से छः मेंबर को रजिस्टर कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर रजिस्टर मेंबर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्टर मेंबर पे क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन होकर आएगा। सबसे पहले हम लोगों का रेजिडेंशियल स्टेट पूछ रहा है, तो हम लोग अपना यूपी सेलेक्ट करेंगे, जहाँ से आप हैं, जिस स्टेट से आप हैं वो सेलेक्ट करेंगे। अब ये कह रहा है do you है आयुष्मान भारत हेल्थ कार्ड। अगर आपके पास आयुष्मान भारत हेल्थ कार्ड है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। मेरे पास नहीं है तो मैं नो पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं नो पर क्लिक करूँगा तुरंत एक नए पेज पर रिडायरेक्ट मुझे कर दिया जाएगा। ये देखो डेमोग्राफिक डिटेल आ गई। अब मुझे जिस पेशेंट को वहाँ दिखाना है उसकी सारी डिटेल इस पेज पर भरनी है, तो हम सारी डिटेल को पूरा फिल कर लेते हैं। जो भी इसमें चीज़ें मांग रहा है, first name, middle name, date of birth, month, year, guardian, email, जो भी सारी चीज़ें हैं, मोबाइल नंबर, जो भी चीज़ें मांग रहा है हम लोग वहाँ पर भर लेते हैं। तो देखिए हमने सारी डिटेल फिल कर ली है और उसके बाद हम लोग यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे।
जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो हम लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। ये देखिए, हमने सबमिट बटन पे क्लिक किया तो लिख के आ गया congratulations you have got appointment, please give your feedback. मतलब यहाँ पे प्रिंट का भी ऑप्शन आ रहा है खुलकर, आप लोग यहाँ से प्रिंट करेंगे तो आपकी जो स्लिप होगी वो प्रिंट हो जाएगी। आप उसको अपने कंप्यूटर में पीडीएफ में सेव कर सकते हैं। ये देखिए हमारी ये प्रिंट आ गया है। आप इसी पर्ची को ले के वहाँ जाएंगे, आपका जो स्लॉट है वो ऑनलाइन बुक हो गया है। तो आप लोग इसको प्रिंट कर सकते हैं या सेव करके आप लोग अपने कंप्यूटर में रख सकते हैं, जैसा कि आप लोग इस पर देख रहे हैं। तो हम लोगों ने इस फाइल को इसमें AIIMS Delhi अपॉइंटमेंट के नाम से सेव कर लिया है। अब हम लोग इस पीडीएफ को सेव कर लेते हैं। तो अगर video पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।